और सेकंड चीज़ ये है कि अगर मान लो हम लोग टेस्ट कराते हैं और हमारा रिपोर्ट पॉजिटिव, अल्लाह ना करे अगर पॉजिटिव आ जाता है तो हमें ना अंदर से फ़ियर होने लगेगा और हमें ऐसा लगेगा कि फ़ौरन ही हॉस्पिटल में एडमिट हो जाओ, क्योंकि हमें कुछ भी हो सकता है। क्योंकि जैसे ही पॉजिटिव रिपोर्ट देखते ही हमारा फ़िज़िकल मेंटल सारा अनबैलेंस होने लगेगा और हमें बहुत सारे सिम्टम्स खुद से फील होने लगेंगे कि ये भी हो गया, वो भी हो गया, ऐसा फील हो रहा है, घबराहट हो रही है, ये वो बहुत सारे सिम्टम्स आ जाएँगे। हम बिना मतलब हॉस्पिटल जाएँगे, वहाँ पे एडमिट होंगे, वहाँ एडमिट होने के बाद जब डॉक्टर्स आपका रिपोर्ट पॉजिटिव देखेंगे तो आपको स्पेशल अलग रख देंगे, सेपरेट रख देंगे, उसके साथ आपको हेवी डोजेज ऑफ मेडिसिन मिलेगा जो कि आपके बॉडी को ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि आप यंग हैं, आपके बॉडी को उतनी ज़रूरत नहीं है उस मेडिसिन्स की और हमें, हमारे बॉडी को आदत भी नहीं है उतने हेवी डोजेज़ के। उससे क्या होगा, हमारा और भी इंटरनली ब्रेकडाउन बहुत ज़्यादा होगा, इमोशनल और फिज़िकल ब्रेकडाउन इतना ज़्यादा होगा कि हम लोगों का कंडीशन फैटल की तरफ जाने लगेगा। रिकवर तो इंसान, कुछ ही लोग ऐसे होंगे कि जो वहाँ पे जाके रिकवर कर सकते हैं, क्योंकि वो माहौल ही ऐसा है ना कि लोग, इंसान अपने आप ब्रेकडाउन होने लगता है। इसीलिए अगर हम लोग अपने आप को आइसोलेट कर लेंगे, उससे आपको कुछ भी नहीं होगा, कुछ भी नहीं होगा आइसोलेशन करने से। Easily eight to ten days तक अपने घर में रहिए, अकेले रहिए, फ़ोन यूज़ करिए, अच्छा खाना खाइए, आप बिल्कुल ठीक हो जाओगे। और अगर मान लो कि आप हॉस्पिटल में एडमिट हो जाते हो तो आपको बहुत सारी चीज़ें फेस करनी पड़ेगी। इसीलिए हॉस्पिटल में एडमिट वही लोगों को होना चाहिए, उन्हीं लोगों को होना चाहिए जिनको कि सबसे पहले तो उनका जो ऑक्सीमीटर पे वो खुद का S P O two test check करें, अगर वो एट्टी फाइव परसेंट से लोअर जा रहा है तब आप हॉस्पिटल की तरफ भागिए। फर्स्ट थिंग ये है। सेकेंड थिंग ये है कि आपको अगर सांस लेने में बहुत ज़्यादा दिक्कत हो रहा है, ब्रीथलेसनेस हो रहा है, चेस्ट में हेवीनेस फील हो रहा है, तब आप हॉस्पिटल की तरफ भागिए, बेड ऑक्यूपाई करिए। थर्ड चीज़ ये है कि अगर आपको आपका लंग्स में पहले से कोई इन्फेक्शन है या अदर क्रॉनिक इन्फेक्शन है तब आप हॉस्पिटल जाइए। और फोर्थ चीज़ ये है कि अगर आपका एज फिफ्टी प्लस है, आपको डायबिटीज़ है या आपको और कोई बीमारियां हैं और आपको उसके बाद भी आपको ब्रीथलेसनेस हो रहा है, सांस लेने में दिक्कत हो रहा है, तब आप हॉस्पिटल की तरफ रन करिए। अगर आपकी एज कम है और एज आपकी ज़्यादा भी है और फिर भी आपको कोई सिम्टम्स नहीं है, फीवर, सर्दी, खांसी और हेडेक के के अलावा, तो आप प्लीज़ अपने आप को घर में आइसोलेट करिए, कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। आप उन 99 परसेंट लोगों में रहिए जो लोग घर पे खुद को आइसोलेट करके ठीक हो रहे हैं। उन वन परसेंट लोगों में मत आइए जो अपना टेस्ट करा के पॉजिटिव देख के अप, अपना कंडीशन खुद से बिगाड़ ले रहे हैं, डर के कारण हॉस्पिटल जा रहे हैं, वहाँ पे वैसा माहौल देख के और भी डर जा रहे हैं और फिर वो फैटल हो जा रहे हैं, उनका लाइफ ख़त्म हो जा रहा है। इसीलिए प्लीज़ गाइज़ अपने आप को घर में आइसोलेट करिए और बिल्कुल ठीक हो जाइए।